इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी डैबिलोंग 150 कैपसूल एक ठकार ओधी या खून को पतला करने वाली दवा है यह खून के ठक्के बनना की रोकथाम और इलाज करने में मदद करता है इसका इस्तेमाल स्ट्रोक औ होट अटेक के जोखिम को कम करने के लिए किया जाता है यह आपकी टांगों, हेफ़डों, मस्तिश्क और हिरदय की नसों में ठक्के बनने से रोकता है और उनका इलाज करता है डैबिलोंग 150 कैपसूल को सामाने तोर पर अनियमित होट रिदम यानि की एट्रियल फाइब्र इसे खाने के साथ या बिना खाय लिया जा सकता है लेकिन हर रोज इसे एक ही समय पर लेना सबसे अच्छा है आपको इस दवा को कई वर्षों तक कुछ मामलों में तो जीवन के लिए भी लेना पड़ सकता है अपने डॉक्टर के मार्क दर्शन के बिना इसे लेना बंद न करें और नहीं खुराक बदलें यह आपको तेजी से होट अटैक, स्ट्रोक या ट्रोम्बोसिस यानि की रक्त वहिका के भीतर खून के ठकके की एक संरचना के जोखिम पर डाल सकता है आप अपनी लाइफ स्टाइल में बदलाव करके जैसे की धूंडपान न करना, अगर आपको किसी लक्षन का अनुभव होता है, तो अपने डॉक्टर को तुरंथ बताएं, सिर्दद, दौरे, अलजी, आँखों की रोशनी में परिवर्तन और थकान जैसे अन्य साइड इफेक्ट हो सकते हैं, इस दवा का इस्तिमाल करते समय आपको स्तनपान नहीं कराना चाहिए, अन्य एंटिकोएग्योलेंट से विप्रीत, इस दवा को लेते समय एक रेगुलर ब्लड टेस्ट, यानि की PTINR की आवशक्ता नहीं होती है, विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद